ओके, तो ये जो क्लास है ये हमारा मार्च का जो 2024 के Current Affairs है उसको अपडेट करना है। मेरे ख्याल से 10 क्वेश्चन के आसपास में है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। <clears throat> हमें बस अपडेट करना है कि मार्च में और क्या चीज़ें हैं जो हमें ध्यान रखना है, ठीक है। और अभी Current Affairs का क्लासेस जो है कंटिन्यू चलेगा, जो अपडेट वाला सेक्शन हम लोग कर रहे थे इसके पहले वो, और एक दो दिन वो अपडेट वाला करेंगे, then उसके बाद में बीच बीच में इस तरह से जो जब तक एग्जाम नहीं होता तब तक ये बीच बीच में चलता रहेगा। ये जो Current Affairs वाला सेक्शन है वीकली बोल सकते हो, हर वीक में एक बार। और देखते हैं जीके वाला पोर्शन का प्रैक्टिस वगैरह जरूरत पड़ेगी तो मैं वो शुरू करूंगा। <clears throat> चलो फिलहाल स्टार्ट करते हैं इसको। ओके, पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, recently Yaounde declaration, so Yaounde declaration was in discussion, it is related to which of the following. हाल ही में याउंडे डिक्लेरेशन चर्चा में था, यह निम्न में से किससे संबंधित है? सो ऑप्शन है यहाँ पे साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से, मैरीटाइम सिक्योरिटी से, या फिर मलेरिया डिजीज। तो ऑप्शन यहाँ पे चार में से आपको एक चूज करना है। बेसिकली ये जो याउंडे है वो एक जगह का नाम है, बेसिकली एक कैपिटल है, एक कंट्री है कैमरून करके, ठीक है। तो कैमरून की राजधानी है याउंडे, ठीक है। तो वहां ये डिक्लेरेशन या एक तरह का समिट या कॉन्फ्रेंस बोल सकते हो, वो ऑर्गेनाइज किया गया था। और ये रिलेटेड है आपके मलेरिया डिजीज से, मलेरिया बीमारी से, कि किस तरह से जो है मलेरिया डिजीज के लिए लोगों को अवेयर किया जाए और उससे रोकथाम के लिए लोगों को इंस्पायर किया जाए। तो ऑप्शन डी है मलेरिया डिजीज, इसके लिए जो है याउंडे डिक्लेरेशन अभी चर्चा में रहा है, News वगैरह में आया। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। <clears throat> देखो यार, एग्जाम कब तक होगा इस पर तो फिलहाल अभी कुछ मैं बोल नहीं सकता है ना। तो अब जब भी हो, मैं हमेशा ये बोलता हूँ, अगर आपका एग्जाम क्लियर नहीं है कब होने वाला है, तो हमेशा अपने आप को इस तरह से माइंडसेट बना के चलो कि एक महीने के अंदर में होगा, डेढ़ महीने के अंदर में होगा। उससे क्या होता है कि आपको एटलीस्ट आपकी तैयारी छूटेगी नहीं। अगर आपको किसी ने कह दिया कि अभी दो तीन महीने एग्जाम नहीं होने वाला, तो आप रिलैक्स हो जाओगे, आपकी तैयारी पूरी तरह से हो जाएगी। हाँ, मैं जानता हूँ ये मेंटली डिस्टर्ब करता है कि आपका एग्जाम कब होगा पता नहीं और बस आप तैयारी किए जा रहे हो, लेकिन आपको ये करना पड़ेगा। बेसिकली एग्जाम की तैयारी का एक बड़ा चैलेंज आजकल यही हो गया है कि एग्जाम कुछ ठिकाना नहीं हो रहा है। कभी भी एग्जाम अचानक से हो जाता है, कई बार बहुत डिले होने लगता है, कई बार साल भर डिले हो जाता है, तो आपका तैयारी उससे इफेक्टेड होता है। बट हमेशा ये ध्यान रखो कि एग्जाम एक महीने डेढ़ महीने के बाद में तो शायद अपने आप को उस तरह से वो कर सकते हो, लेकिन जो लोग एग्जाम वगैरह के साथ से साथ जॉब वगैरह करते रहते हैं उनके लिए बड़ा दिक्कत रहता है ये चीज़, है ना। तो वो क्या कर सकते हो, वो हमारे हाथ में है नहीं। चलो, तो <clears throat> The objective of this declaration is to strengthen health infrastructure, expand capacity of personnel and enhance program implementation. तो कहीं ना कहीं हॉस्पिटल्स वगैरह को इन्हांस करना और लोगों को जो है इसको अवेयर करना पर्सनल बेसिस पे या फिर इसके प्रोग्राम के इम्प्लीमेंटेशन को लेकर के, तो इसी सभी चीजों के बारे में चर्चा हुआ इस डिक्लेरेशन में, जिसको याउंडे डिक्लेरेशन बोला जाता है। So Yaounde is the capital of the African country Cameroon. ये चीज भी थोड़ा ध्यान रखना, नहीं तो अक्सर कंफ्यूजन होता है कि क्या है क्या ये याउंडे, क्योंकि हर पता नहीं चलता ना। तो याउंडे बेसिकली एक अफ्रीकन कंट्री है कैमरून, उसका कैपिटल है, राजधानी है ये। सर माइनिंग इंस्पेक्टर की क्लास कब होगी? आ, देखो यार, इसके लिए आप आकाश सर से एक बार बात करके देख लेना, वो बता पाएंगे शेड्यूल क्या है, कब से स्टार्ट होगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is startup Mahakumbh being organised? Startup Mahakumbh कहाँ आयोजित किया जा रहा है? सो, ऑप्शन है यहाँ पर बेंगलुरु में, मुंबई में, न्यू दिल्ली में आ, या फिर कोलकाता में। तो ये अभी जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इसको इनॉग्रेट किया गया है, स्टार्टअप महाकुंभ इसका नाम दिया गया है। और ये भारत मंडपम का अगर आप लोगों ने नाम सुना हो, जहां जी ट्वेंटी का जो है समिट हुआ था, ये भारत के राजधानी नई दिल्ली में स्थित है, भारत मंडपम। ठीक है, तो ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर है। On this occasion, PM Modi said that India has the third largest startup ecosystem with one point one point two five lakh startups. कितना है? 1.25 लाख स्टार्टअप्स हैं इंडिया में, जिसमें 12 लाख यूथ जो है इन्वॉल्व हैं। तो एक तरह से हम बोल सकते हैं कि ये दुनिया का तीसरा जो है लार्जेस्ट स्टार्टअप इकोसिस्टम है। और ये नरेंद्र मोदी, पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा ये बोला गया है जब ये स्टार्टअप का जो है ऑर्गेनाइज, मतलब कि इसका जब इनॉग्रेशन किया जा रहा था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। ठीक है, कहाँ हुआ? नई दिल्ली के भारत मंडपम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, who has been recently nominated for the prestigious Saraswati Samman 2023? हाल ही में प्रतिष्ठित सरस्वती सम्मान 2023 के लिए किसे नामांकित किया गया? ऑप्शन है यहाँ पे गुलजार को, अमिताभ कांत को, प्रभा वर्मा को, खुशवंत सिंह को। तो ये जब मैं अवार्ड्स वाला सेक्शन करा रहा था तो उसमें भी ये नाम आप लोगों ने सुना होगा। तो बेसिकली ये जो सरस्वती सम्मान है ये के, के, के बिरला फाउंडेशन के द्वारा शुरू किया गया था। तो अभी जो है इस साल 2023 के लिए ऑप्शन सी अवेलेबल है, प्रभा वर्मा। ठीक है, तो उनको ये सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है, समझो उनको नामांकित किया गया है। सो, इनका एक वो है पोइटिक नॉवेल बोला गया है इसको, रौद्र सात्विकम।
ठीक है, तो इसके लिए जो है इनके पोएटिक वर्क के लिए जो है के के बिरला फाउंडेशन का ये जो अवार्ड है सरस्वती सम्मान, ये दिया गया है प्रभा वर्मा को। ठीक है, ऑप्शन सी जो है इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, who has been selected as the flag bearer for India at Paris Olympic 2024? Paris Olympic 2024 में भारत के ध्वजवाहक के रूप में किसे चुना गया है? तो जब मैं स्पोर्ट्स वाला सेक्शन करा रहा था तो वहां मैं बता रहा था कि ओलंपिक वगैरह ये जो भी खेल वगैरह होता है तो उसमें एक ध्वजवाहक होता है, ओपनिंग सेरेमनी और क्लोजिंग सेरेमनी। तो हालांकि क्लोजिंग सेरेमनी का डिक्लेरेशन बाद में किया जाता है, लेकिन ओपनिंग सेरेमनी का डिक्लेरेशन कर दिया गया है। तो पेरिस में जो ओलंपिक खेल होने वाला है तो उसमें भारत के लिए कौन ध्वजवाहक के रूप में चुने गए हैं? तो ऑप्शन है मनिका बत्रा, शरद कमल, सौरभ चतुर्वेदी चौधरी या फिर ऑप्शन डी है नीरज चोपड़ा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ऑप्शन बी अवेलेबल है शरद कमल। तो ये टेबल टेनिस प्लेयर हैं शरद कमल, जिनको खेल रत्न अवार्ड भी दिया गया है इस साल, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। तो शरद कमल को जो है 2023 में दिया गया था। ठीक है, तो ऑप्शन बी जो है इसका सही उत्तर है। खेल रत्न अवार्डी हैं और कॉमनवेल्थ गेम्स में चैंपियन भी रहे हैं, टेबल टेनिस के प्लेयर हैं, तो वो जो है ध्वजवाहक के रूप में इस बार चुने गए हैं। तो Khel Ratna award winner and two time Commonwealth game champion table tennis player Sharath Kamal, Achanta Sharath Kamal नाम से भी जाने जाते हैं, Sharath Kamal will be the India's flag bearer in the upcoming Paris Olympic 2024। ठीक है, तो याद रखना है शरद कमल को ध्वजवाहक के रूप में चुना गया है। When is World Water Day celebrated every year? प्रत्येक वर्ष विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? अब ये देखो, आजकल भारत में हो या अन्य देशों में भी हो, पानी की समस्या अब लगातार बढ़ते जा रही है, तो ये इसलिए रिसेंटली News में जरूर रहा है। हालांकि ये बहुत पुराना जो है एक तरह से बोलना चाहिए कि सेलिब्रेटेड सेलिब्रेट किया जाता है इस डे को। तो प्रत्येक वर्ष विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? 21 मार्च के दिन, 22 मार्च के दिन, 23 मार्च के दिन या फिर 24 मार्च के दिन। तो यहाँ पर है ऑप्शन बी 22 मार्च। ठीक है, ये यूनाइटेड नेशन का जो जनरल असेंबली होता है, आम सभा जिसको हम बोले जाते हैं, उसके द्वारा बहुत पहले 1992 में एक रिजोल्यूशन पास किया गया था एजेंडा 21 के तहत, और उसमें जो है इसको इस दिन को चुना गया था जल दिवस के रूप में, विश्व जल दिवस के रूप में। ठीक है, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है, 22 मार्च को मनाया जाता है world water day. The United Nations General Assembly adopted a resolution in December 1992 by which March 22 was declared World Water Day. उस टाइम में दिसंबर 1992 में ये डिक्लेयर किया गया था कि हर साल 22 मार्च के दिन विश्व जल दिवस मनाया जाएगा, सेलिब्रेट किया जाएगा। ठीक है, ताकि लोगों को जो है जल के लिए एक तरह से बोलना चाहिए कि पानी के बचाव के लिए अवेयर किया जा सके। तो है तो पुराना, लेकिन आज भी जो है पानी की किल्लत बनी हुई है और लोग इसको लेकर के उतने सीरियस नहीं हुए जितना होना चाहिए था 1992 से। ठीक है, चलो आगे हम देखते हैं।
In 1992, the first formal proposal for water World Water Day was made under Agenda 21. ठीक है, at the United Nations Conference on Environment and Development in Rio de Janeiro. तो उस टाइम में रियो डी जेनेरियो जो ब्राजील की राजधानी है वहां पे एक कॉन्फ्रेंस हुआ था, एनवायरमेंटल डेवलपमेंट कॉन्फ्रेंस कहा जाता है उसको। तो उस टाइम में एजेंडा 21 रखा गया था, इक्कीसवीं सदी के लिए एक एजेंडा तैयार किया गया था ताकि आने वाले समय में क्लाइमेट को लेकर के, Environment को लेकर के और पानी को लेकर के लोगों में अवेयरनेस फैलाया जाए। ठीक है, तो उसी के अंदर में ये विश्व जल दिवस भी आ, आ, आया था और उसी में सेलिब्रेट करने के लिए डिक्लेरेशन किया गया था 22 मार्च को। नेक्स्ट है यहाँ पे which app has been launched to make the election process easier for the disabled. दिव्यांगों के लिए चुनाव प्रक्रिया को आसान बनाने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? ऑप्शन है यहाँ पे दृष्टि, शिखर, सक्षम ऐप या फिर विश्वास। तो देखो अभी जो जितने भी ऐसे लोग हैं जो 40% डिसेबिलिटी जिनके जिनका है उनके लिए जो है घर बैठे जो है या बोलना चाहिए कि वोट फ्रॉम होम ये इनिशिएटिव लाया गया। और, और खास तौर पे इसके अलावा जो 85 साल से ऊपर के जो ओल्ड एज लोग हैं उनको भी जो है ओल्डर लोग को भी ये सहूलियत मिलेगा कि वो घर बैठे ही वोटिंग कर सकें। तो इसका नाम है, इस ऐप का नाम है option C Saksham. Correct, Surendra Sahu correct answer है। Saksham is the correct answer. Saksham app के थ्रू जो है ये प्रोसेस को इजियर, इलेक्शन प्रोसेस को इजियर बनाने के लिए लाया गया है सक्षम ऐप। ठीक है, जिसके तहत 40% जो डिसेबिलिटीज हैं उनको और फिर एबव 85% एज वाले को वोट फ्रॉम होम का सुविधा जो है इसके तहत दिया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, in which state was recently a 900 year old Kannada inscription of the Kalyana Chalukya dynasty found. Kalyan Chalukya वंश का 900 वर्ष पुराना कन्नड़ शिलालेख मिला है, तो किस राज्य में मिला है? क्वेश्चन ये है। ऑप्शन है यहाँ पे तेलंगाना में, कर्नाटका में, केरला में, तमिलनाडु में। अब ये रिसेंटली जो है आर्कियोलॉजिस्ट आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट के लिए अभी ये News में रहा है और अभी एक कैंपेन चल रहा था preserve heritage for future generation, तो उसके तहत जो है ये जब ये आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट को ये मिला तो ये News में आया था कि 900 साल पुराना एक कन्नड़ शिलालेख है, इंस्क्रिप्शन है, जो कि चालुक्य डायनेस्टी से रिलेटेड है। तो ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर है तेलंगाना। ठीक है, तो तेलंगाना में ये मिला है 900 साल पुराना एक कन्नड़ शिलालेख जो कि कल्याण चालुक्य डायनेस्टी या चालुक्य वंश से संबंधित माना गया है।
So archaeological, uh, archaeologist and CEO of Plich India Foundation, E. Shivangi, E. Shivangi Reddy said that this inscription was found during the campaign Preserve Heritage for Future Generation. ये कैंपेन चल रहा है अभी, Preserve Heritage for Future Generation, तो इसी के तहत जो है ये, अ, इंस्क्रिप्शन प्राप्त हुआ है 900 साल पुराना। नेक्स्ट है यहाँ पे निम्मू पदम दारजा सड़क, ठीक है, Nimmu Padam Darcha road connects which two states, दो राज्यों को जोड़ती है। ऑप्शन है यहाँ पे Himachal Pradesh and Punjab, Himachal Pradesh and Jammu and Kashmir, Jammu Kashmir and Ladakh, Ladakh and Himachal Pradesh. So basically यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, यहाँ पे टू स्टेट्स बोला है लेकिन इसमें आपका यूनियन टेरिटरी भी आ सकता है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है लद्दाख और हिमाचल प्रदेश, ठीक है, तो ऑप्शन डी जो है इसका सही उत्तर है, लद्दाख और हिमाचल प्रदेश को जोड़ने का काम करेगा ये जो, अ, निमू पदम दारजा, अ, जो सड़क है या रोड है, ये कनेक्ट करेगा इन दो स्टेट्स को, लद्दाख यूनियन टेरिटरी और स्टेट हिमाचल प्रदेश को, ठीक है। अब ये बेसिकली जो है, जो हमारा बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन होता है उसके द्वारा जो है इसको बनाया गया है। लगभग दो सौ अंठानवे किलोमीटर का ये रोड है, 298 किलोमीटर, इतनी लंबी जो सड़क है जो दो राज्यों को जोड़ेगा। So this 298 kilometer long road will connect Manali to Leh via Darcha and Nimmu on the Kargil Leh highway. तो मनाली जो हिमाचल प्रदेश का हिस्सा है वहां से ये सीधा जो लेह क्षेत्र है लद्दाख का उसको जोड़ेगा, दो सौ अंठानवे किलोमीटर का जिसकी लेंथ है, ठीक है, कारगिल लेह जो हाईवे है वहां से। निमू पदम दारजा रोड और Zanskar highway connect the union territory Ladakh and Himachal Pradesh, ठीक है, वही बात है। Which team made the biggest team score in IPL history? IPL इतिहास का सबसे बड़ा टीम, अ, स्कोर किस टीम ने बनाया है? ये तो सबको पता है अगर जो भी क्रिकेट फॉलो करते हैं। Mumbai Indians, Sunrisers Hyderabad, Chennai Super Kings, Delhi Capitals. जल्दी से बताओ सर, Current Affairs कितने मार्क्स का आएगा एमपीपीएससी एमआई में? देखो यार, अ, जो Current Affairs का सेक्शन है वो जीके का ही पोर्शन मिला करके ही है, मतलब कि आपके इंडियन जीके का ही हिस्सा है, तो इसमें एग्जैक्ट नहीं है कि इतना नंबर सही आएगा, लेकिन आप मान के चल कि जीके का जब भी क्वेश्चन पूछेगा तो उसमें दो तीन क्वेश्चन जो है Current Affairs को रिलेट करके ही पूछता है। तो है तो बहुत छोटा सा पोर्शन, कोई बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन वो दो तीन नंबर भी बहुत मायने रखेगा आपके सिलेक्शन प्रोसेस के लिए। तो थोड़ा सा ध्यान रखना है कि आजकल जीके वाले सेक्शन में Current Affairs को ज्यादा अप्रोच करता है क्वेश्चन पूछने वाला।
तो इसीलिए हम लोग Current Affairs को बहुत डीप में नहीं पढ़ रहे हैं, जो बेसिक बेसिक चीजें हैं जो आपको जानना ही है उतनी ही चीजों को हम लोग जो है यहाँ पे लेके चल रहे हैं। चलो यहाँ पे जो है Mumbai Indians, Sunrisers Hyderabad, Chennai Super Kings, Delhi Capitals. तो अभी रिसेंटली जो है सनराइजर्स हैदराबाद और मुंबई इंडियंस का जो है मैच चल रहा था, उसमें 277 रन बना दिए थे ना सनराइजर्स हैदराबाद। तो ऑप्शन बी जो है इसका सही उत्तर है, सनराइजर्स हैदराबाद ने 277 रन बनाए थे मुंबई इंडियंस के अगेंस्ट। तो ऑप्शन बी जो है सही उत्तर है सनराइजर्स हैदराबाद, जो इतिहास में आईपीएल की हिस्ट्री में सबसे जो है बिगेस्ट टोटल बोल सकते हो, जो कि एक रिकॉर्ड है। और Sunrisers Hyderabad score 277 for 3 wickets in 20 overs against Mumbai Indians. कई बार ऐसा भी क्वेश्चन पूछ देता है कि किसके विरुद्ध बनाया गया था, तो याद रखना है मुंबई इंडियंस के अगेंस्ट जो है ये टोटल बनाया गया। तो अभी के डेट में यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन जिस हिसाब से आईपीएल इस बार चल रहा है मेरे को लगता है ये रिकॉर्ड भी कोई तोड़ देगा। चलो खैर <clears throat> आगे बढ़ते हैं। When is international mine awareness day observed every year? हर वर्ष अंतरराष्ट्रीय खान जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? चलो भाई बताओ इसको। ऑप्शन ए है 3 अप्रैल, 4 अप्रैल, 5 अप्रैल, 6 अप्रैल। किस दिन को जो है ये अंतरराष्ट्रीय खान जागरूकता दिवस मनाया जाता है? सो बेसिकली जो खदान और जो बारूदी सुरंग वगैरह होता है उसके इंसिडेंट्स वगैरह को लेकर के ये जो है जागरूकता दिवस मनाया जाता है, और मेरे ख्याल से ये 2006 से मनाया जा रहा है। चलो काफी लोगों ने सही आंसर दिया। अब आप लोग को पता ही होगा कि जो माइंस वगैरह है या बारूदी सुरंग वगैरह है वो मानव मानवीय जो या जो ह्यूमन एक्टिविटीज वगैरह है उनके लिए क्या खतरा हो सकता है, उससे बचने के क्या तरीके हैं या उसको लेकर के क्या अवेयरनेस है, उन सब चीजों के लिए डेडिकेटेड डे है और ये है आपका 4 अप्रैल का दिन। तो ऑप्शन बी जो है सही उत्तर है इसका। 4 अप्रैल को हर साल जो है माइन अवेयरनेस डे मनाया जाता है और ये इंटरनेशनल माइन अवेयरनेस डे है, अंतरराष्ट्रीय खान जागरूकता दिवस इसको बोला जाता है। This day is celebrated to spread awareness about mines, land mine related activities, their dangers to humanity and preventions. उनसे जो भी बचाव कार्य है उसको लेकर के अवेयरनेस फैलाने के लिए इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। This day was celebrated for the first time in the year 2006. 2006 को पहली बार इसको सेलिब्रेट किया गया था। When is World Health Day celebrated every year? प्रत्येक वर्ष विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन है यहाँ पे 6 अप्रैल के दिन, 7 अप्रैल के दिन, 8 अप्रैल के दिन या फिर 9 अप्रैल के दिन। विश्व स्वास्थ्य दिवस, अब ये बेसिकली WHO से रिलेटेड है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से जो है ये संबंधित है।
तो जिस दिन वर्ल्ड डब्ल्यू एच ओ का फाउंडेशन डे माना जाता है उसी दिन को जो है विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, जो कि है 7 अप्रैल का दिन, ठीक है। The day is celebrated to raise awareness about health issues and highlight the importance of wellness. लोगों को बीच में जो है हेल्थ का, हेल्थ इश्यूज का और उसके इंपॉर्टेंस को लेकर के अवेयरनेस फैलाने के लिए जो है ये डे सेलिब्रेट किया जाता है। और बेसिकली जो है the constitution of the World Health Organization, जिसको हम डब्ल्यू एच ओ बोलते हैं, came into the existence on 7th April 1948, ठीक है। 7 अप्रैल 1948 को दिन जो है डब्ल्यू एच ओ का जो आ, गठन हुआ था ऑफिशियली, वो उस दिन आया था एग्जिस्टेंस में, उसी दिन को जो है सेलिब्रेट किया जाता है 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में, ठीक है। तो ये तो इम्पोर्टेंट हमारे मार्च के जो इम्पोर्टेंट एक पार्ट हो चुका है तो उसको भी देख लेना, और ये जो है दूसरा पार्ट था जो कि मार्च के बचे हुए जो भी इम्पोर्टेंट चीजें थी उसको मैंने वो किया। तो कल हम लोग जो है इसका अपडेट वाला जो सेक्शन है, जो इम्पोर्टेंट जो Current Affairs हम देख रहे थे उसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे। मेरे ख्याल से पर्सन इन News वगैरह वाला सेक्शन जो है हो चुका था, इवन नहीं हुआ होगा तो मैं उसको मैं कराने वाला हूँ। काफी दिन गैप हो गया था बीच में क्लास, तो उसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे। कुछ मुझे आप लोग को अपडेट करना है, जैसे कि साइक्लोन वगैरह, ऑपरेशंस वगैरह, ये सब चीजें जो है थोड़ा बचा हुआ था। जी ट्वेंटी वगैरह के भी बारे में बात करना शायद बचा हुआ था, तो उसको भी मैं देख लूंगा। चंद्रयान 3 के बारे में हम थोड़ा सा बात करेंगे, जो कि अब पिछले साल में ही भले ही रहा News में, लेकिन अभी भी उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो बजट वगैरह के बारे में भी थोड़ा बहुत बात करेंगे। तो ये 2-3 क्लासेस में जो है हम लोग कंप्लीट कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। रिवीजन क्लास यार जीके का रिवीजन क्लास होगा, आ, देखते हैं शेड्यूल क्या है, उसके हिसाब से मैं बताऊंगा आप लोग को, या फिर आप लोग एक बार आ, क्योंकि मुझे लग नहीं रहा है कि जीके की आप लोग को जरूरत है। अगर जरूरत होगी तो एक बार आप लोग आकाश सर को बता देना कि क्लास व्लास होगा कि नहीं होगा, शेड्यूल सर भी बता पाएंगे आप लोग को क्लियर। फिलहाल मेरे में जो शेड्यूल है उसके हिसाब से Current Affairs का 1-2 दिन में हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। फिर वीकली तो मैं आप लोग को अपडेट करा ही दूंगा जो भी Current Affairs का है। जैसे ही अभी अप्रैल का जो है 15 दिन हो जाए, होने ही वाला है समझो, तो वीक के लास्ट में जो है हम अप्रैल का 15 दिन का शुरू कर लेंगे, फिर उसके बाद में नेक्स्ट वीक में हम लोग ऐसे कर लेंगे, तो वो होता रहेगा जब तक आप लोग का एग्जाम नहीं होगा। बाकी जीके का जो है रिवीजन क्लास या उसको प्रैक्टिस बोल सकते हैं एमसीक्यूज के फॉर्म में, वो हम कर सकते हैं, तो देखते हैं, ठीक है। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही।
To watch the complete video, download Mining Gyan 2.0 app from the Play Store and enjoy seamless learning with Mining Gyan 2.0.